सर्वेभ्यो नमः। आज इच्छा हुई कि माहेश्वर सूत्र के बारे में कुछ बात करूं। माहेश्वर सूत्र शिव, आदि शिव, आशुतोष, महान ईश्वर है जो महेश्वर, उनके डमरू से जो उत्पन्न ध्वनि है, उन्हीं ध्वनियों को माहेश्वर सूत्र कहते हैं। उनको वर्ण समामनाय भी कहते हैं। वर्ण मातृकाएं भी कहते हैं। ये चौदह सूत्र हैं और यह विश्व कल्याण के लिए, सिद्ध महात्माओं तक के कल्याण के लिए हमारे आदि शिव ने बजाया और दिया। यह चौदह सूत्र चौदह भुवनों को परस्पर एक दूसरे से लिंक किए हुए हैं। चौदह भुवन में जो शब्द ध्वनि एक दूसरे से मिली हुई है, संपूर्ण आकाश ही शब्दाकाश है। यह शिव की यही महती कृपा है कि चौदह भुवनों को चौदह सूत्रों से आबद्ध कर दिया। और यह डमरू की ध्वनि बजाई कब? जब शिव खूब प्रसन्न होते हैं, सदाशिव आशुतोष, प्रसन्नता में तो कहना ही क्या, उस समय आनंद विभोर होकर के जब ये तांडव करते हैं और मां भगवती पार्वती लास्य नृत्य करती हैं, उस आनंद में डूबे हुए मग्न होकर के जब चरमोत्कर्ष पर गए, तब उन्होंने जो है डमरू बजाई। चौदह बार डमरू बजाई, चौदह भुवनों को लिंक कर दिया अक्षरों से, वर्णों से। नृत्यावसान समय नटराज राजो नना।